नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, nagpur नंदनवन थाना क्षेत्र अंतर्गत सन 2018 में एक व्यक्ति ने अपने सगे बेटे सहित अपनी सगी बहन के पूरे परिवार को रात में सोते समय उन सभी को मौत के घाट उतार दिया था, जिसको देखते हुए जिला सत्र न्यायालय nagpur ने विवेक पालटकर, जो कि आरोपी है, इसको फांसी की सजा सुनाई है। आगे की जानकारी हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले सुनते हैं कि आखिर मृतक कमलाकर पावनकर के छोटे भाई और उनके वकील क्या कहते हैं।
सरकार पक्ष के तरफ से 29 साक्षीदार एग्जामिन किए थे और कोर्ट ने पूरा जो साक्षीदार इसमें थे, एक आरोपी की लड़की थी जो बची थी और आ-, आरोपी की भांजी थी वो भी बची थी। इन दोनों लड़की की साक्ष्य ग्राह्य धर के और ये rarest of the rarest case में बैठती है ऐसा अंतिम निर्णय लिया और आरोपी को फांसी की शिक्षा सुनाई।
आरोपी जो है पहले से कोई साइको प्रवृत्ति का था।
पहले से साइको नहीं बोल सकते उसको। देखिए, उसने 2014 में अपने वाइफ को मारा, वाइफ को मारा, वाइफ को मारने के बाद उसको ये, ये हो कि मेरे को ये क्यों बोल रहे हैं, अब इसको भी खत्म कर दो, ये खत्म होने पूरा खानदान ही खत्म हो जाएगा। तो उस चक्कर में उसने सब किया। और आज 2018 से लेकर अभी तक प्रयत्न करने के बाद पुलिस डिपार्टमेंट, वकील साहब सब से आज मेरे को न्याय मिला, न्याय मिल गया। और आज वो आरोपी को, जिस निर्गुण आदमी को संसार रहने का अधिकार नहीं है और समाज को घातक है सबके लिए, मेरे लिए, सभी के लिए, सब परिवार के लिए, इसलिए आज न्याय देवता में पावस्कर साहब ने आज उसको मृत्युदंड की सजा दी, फांसी की सजा दी। इसमें एडवोकेट अभय जिकार भी थे, नंदनवन के थाने के पी एस यादव साहब भी थे, साड़ों के साहब भी, नगराज सभी लोग थे। काफ़ी लोग के अथक प्रयत्न से आज यहाँ पे, और पवन के परिवार एडवोकेट मोहम्मद अतीक भी थे, सभी लोग उनके परिवार तरफ से आज मैं धन्यवाद देता हूँ और मैं न्याय देवता का सभी का मनपूर्वक बहुत आभार मानता हूँ।
दोस्तों, यह घटना वाकई दर्द से भरी हुई है। कोई यकीन नहीं कर सकता कि क्या इस तरीके के भी चीज़ें हो सकती, इस तरीके की भी घटना हो सकती है, लेकिन हकीकत तो यही है कि इस तरीके की घटना हुई है। आरोपी विवेक ये सिर्फ अपनी बहन के ही नहीं, 2014 में इसने अपनी पत्नी को भी मौत के घाट उतार दिया था, जिसको लेकर के माननीय कोर्ट ने इसे उम्र कैद की सज़ा सुनाई थी। दो छोटे-छोटे बच्चे थे। आरोपी के जीजा ने सोचा कि बच्चे छोटे हैं, अगर इसे उम्र कैद होगी तो फिर ये बच्चे कैसे रहेंगे, तो उसको जेल से निकालने के लिए, बेल कराने के लिए पूरी कोशिश की। छोटे बच्चे थे जिसका हवाला देते हुए माननीय कोर्ट से उसे बेल करवाया और इस बीच उन बच्चों को देख रेख उसकी सगी बहन यानी कि अपनी उसके जीजा, उसकी बहन, उन लोगों ने देख रेख की, अपने बच्चों के समान समझा, माना, सब कुछ किया। 2018 में जब उसकी बेल हुई, जब वो बाहर आया तो जीजा के घर गया, अपने बच्चों से मिला और उसने कहा कि मैं बच्चों को लेके जाना चाहता हूँ। उसके जीजा और उसके बहन ने समझाया कि अभी अभी तुम बाहर निकले हो, पहले तुम अपने आप को ठीक करो, कहीं जॉब करो, अपने आप को सेटल करो ताकि बच्चे को तुम देख रेख कर सको।
बस इसी बात को लेकर के सूत्र बताते हैं और परिजन कहते हैं कि इसी बात को लेकर के उसने अपने बहन को और उसके पूरे परिवार को साथ-साथ अपने बेटे को भी मौत के घाट उतार दिया। दोस्तों, एक तरफ सारी घटना के बाद यह आकलन समझ में आता है कि उसके बहन और उसके जीजा ने आरोपी विवेक के लिए बहुत कुछ किया, उसको बाहर निकाला, उसकी मदद की, बच्चों की देखरेख की। लेकिन क्या इतनी सारी मदद करने के बजाय अगर किसी को मौत मिले तो ये अपने आप में एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या किसी की मदद करना गुनाह है, या फिर जिस तरीके से विवेक के जीजा ने, उनकी बहन ने उसके बच्चों को संभाला, उसको बेल करवाया, बाहर निकलवाया ताकि अच्छा जीवन जी सके, ठीक से रह सके, अपने बच्चों का लालन पोषण कर सके, तो क्या इन सब के बदले में इन्हें मौत मिलता है? आखिर इस पूरे मामले में बहन और उसके जीजा का गुनाह क्या था? उनने तो अच्छा ही सोचा कि बाहर रहेगा आरोपी, जो विवेक है वो बाहर आएगा, यानी कि उसका साला बाहर आएगा, बच्चों का लालन पोषण करेगा, ठीक तरीके से रखेगा और जो कुछ भी घटना 2014 में हुई थी वो सब कुछ को भूल करके एक अच्छी सी एक नई जिंदगी की शुरुआत करेगा। सिर्फ यही सोच करके पवनकर परिवार इतने बड़े नुकसान में है कि पूरे परिवार को अपने आप को खो दिया। तो क्या रिश्तेदारी में कुछ भी करना, मदद करना क्या सही है या गलत है? आज इस पे एक बड़ा बड़ा बहुत बड़ा सवाल पैदा हो रहा है। आप देखते रहें आज की खास बात, वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं वीर सिंह। जय हिंद।